Hello everybody, I am Jeena from Jeena's Kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं Vanilla Sponge Cake. अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो do like, share and subscribe to my channel Jeena's Kitchen and hit the bell icon to get the notification of my Jain recipe videos.
Vanilla sponge cake बनाने के लिए हमें चाहिए maida, powder sugar, milk powder, baking soda, baking powder, butter, milk, vanilla essence. सबसे पहले हम मोटे तले की कढ़ाई लेंगे, उसमें मैंने बारीक सैंड डाली है। आप चाहे तो नमक भी डाल सकते हैं। इसे हम Pre Heat करने के लिए रख देंगे। अब हम, अब हमने राउंड टीन लिया है एट इंच का, इसे अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। मैंने इसे घी से ग्रीस किया है, आप चाहे तो Butter से कर सकते हो। इसे अच्छे से ग्रीस करना है पूरी तरह, कहीं से रह ना जाए, वरना केक को डीमोल्ड होने में दिक्कत आएगी। अब हम इसमें Butter पेपर प्लेस कर देंगे और Butter पेपर को भी ग्रीस करना है, इसे भी अच्छे से ग्रीस करना है। केक के लिए हमें ड्राई Ingredients मिक्स करेंगे। मैंने 250 ग्राम Maida लिया है। अब हम इसमें Baking Soda ऐड करेंगे। इसे इसी तरह से पूरा फिल करके कट करना है। देखिए ये स्टेप बहुत ज़रूरी है। One teaspoon baking soda, baking powder लेके उसे भी इसी प्रोसेस से करना है, पूरा फिल करके कट करना है। ये हम लेंगे टू Tsp. Baking Soda और Baking Powder को कट करके properly लेना है। अगर बढ़ गया तो केक फूल के थोड़ा फट जाएगा। अब हम इस तीनों मिक्सचर को अच्छे से सीव कर लेंगे ताकि ये मिक्स हो जाए। ये हमारा ड्राई Ingredients रेडी हो रहा है। अब हम इसे बाउल में शिफ्ट कर देंगे।
ये हमारा ड्राई इंग्रेडिएंट रेडी हो गया है। अब हम Milk लेंगे। मैंने 240 forty ml Milk लिया है रूम टेम्परेचर पे। इसमें हम Milk Powder ऐड करेंगे। इसी तरह से लेना है, पूरा फिल करके कट करना है और इसमें हम ऐड करेंगे। मैंने ये अमूल कंपनी का अमूल Milk Powder लिया है। अब हम चम्मच से अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। देखिए लम्स ना रह जाए।
अब हम Butter लेंगे जो अच्छा।
ये हमारा मिक्सचर रेडी हो गया है। अब हम इसी बाउल में Butter लेंगे। मैंने अमूल Butter लिया है हंड्रेड ग्राम।
150 ग्राम Powdered Sugar
इसमें हम Powdered Sugar ऐड करेंगे। मैंने 150 ग्राम Powdered Sugar ली है। आप चाहे तो थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हो।
और बीट करेंगे जब तक वो
अब हम मैनुअल बीटर से इसे अच्छे से बीट करेंगे ताकि फ्लफ़ी और क्रीमी होए।
दूर करना थोड़ा।
अमूल Butter जो हमने लिया है वो थोड़ा हार्ड फॉर्म में भी नहीं होना चाहिए और Soft फॉर्म में, मेल्टेड फॉर्म में भी नहीं होना चाहिए।
फिर इसे मिक्स कर
ये Semi Soft होना चाहिए।
जी डब्बो ढाके ना
इसे हमें मिक्स करने में दो से तीन मिनट लगेगी।
ढाकणो जो साइड में आता है।
अगर आप चाहें तो स्पैचुला से भी मिक्स कर सकते हो, लेकिन बीटर से, मैनुअल बीटर से अच्छे से मिक्स होके फ्लफ़ी हो जाता है।
Milk Powder भी ढाके जरा Butter.
देखिए ऑलमोस्ट मिक्स होने आ रहा है। ये हमारा शुगर Butter मिक्सचर रेडी है। अब हम इसमें Milk और Milk Powder का जो मिक्सचर बनाया था वो ऐड करेंगे और जो ड्राई मिक्सचर था वो ऐड करेंगे। इसे ऑल्टरनेट ऐड करना है और इसे कट एंड फोल्ड मेथड से इसे अच्छे से मिक्स करना है। अब इसी तरह वापस Milk लेंगे और ड्राई मिक्सचर लेंगे।
हमें इसी तरह से सारा मिक्सचर ऐड मिक्स करना है, ऑल्टरनेट लेना है और मिक्स करना है। ये हमने पूरा मिक्सचर ऐड कर दिया। अगर आपको लगे कि थोड़ा हार्ड है तो इसमें थोड़ा Milk ऐड कर सकते हो आप। इसमें हम Vanilla Essence डालेंगे। मैंने वायोला कंपनी का एसेंस लिया है। ये टी 2 Tsp हम लोग ऐड करेंगे इसमें। इसे भी अच्छे से मिक्स करना है। ये हमारा cake batter ready है। देखिए इसकी consistency Dropping फॉर्म में है। अब हम इसमें टूटी फ्रूटी ऐड करेंगे। मैं ये टूटी फ्रूटी केक बना रही हूँ। आप चाहे तो इसमें ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हो, आप चाहे तो इसमें चोको चिप्स ऐड कर सकते हो, ये आप पे है। अब हम इस cake batter को cake tin में शिफ्ट कर देंगे। इसे हल्के से डैप करना है ताकि इसमें एयर बबल्स ना रहे। अब हम टूटी फ्रूटी से गार्निशिंग करेंगे। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। अब हम इसे प्री हीटेड kadhai में बेक करने के लिए रख देंगे। 2 मिनट के लिए हम High Flame पे बेक करेंगे और 35 टू 40 मिनट्स के लिए इसे Low Flame पे बेक करेंगे। आइए देखिए केक रेडी हुआ या नहीं। हमारा केक रेडी है। आइए चेक करते हैं। देखो कितना क्लीन निकल के आया है, मतलब केक रेडी है। इसे ठंडा आने के लिए छोड़ देते हैं। अब हम इसे प्लेट में डिमोल्ड करेंगे। देखो कितना कितनी आसानी से निकल गया है। Butter पेपर को निकाल देंगे। देखिए इसका टेक्सचर कितना अच्छा है।
और कितनी स्पॉन्जी है केक। आइए इसे सीधा करते हैं। ये हमारा केक रेडी है। इसे काट के देखते हैं। देखो कितनी आसानी से कट रहा है।